आज हम बनाएँगे गुथे आटा की बहुत ही मज़ेदार और यूनिक रेसिपी। फ्रेंड्स, शायद ही आपने ऐसा नया तरीका देखा होगा। अक्सर आटा तो सभी के घर में बच ही जाता है, तो ऐसे में गुथे आटा का ये नाश्ता बना करके करिए तैयार, जो बच्चे बड़े सभी मज़े लेके खाएँगे और आपकी ढेरों तारीफ़ें करेंगे। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने डेढ़ कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। अगर आपके पास आटा गूंदा पड़ा हो तो आप क्या करिए, उसमें थोड़ा सा तेल और अजवाइन डाल करके एक बार हाथों से मसल लीजिएगा और आपका काम हो जाएगा। लेकिन मैं फ्रेश गूंद रही हूँ क्योंकि रेसिपी में दिखाना होता है। तो थोड़ी सी अजवाइन डाली है और मोइन के लिए मैंने तेल डाला है। अक्सर लोग क्या करते हैं ना, आटा बिना तेल का ही गूंदते हैं रोटियों के लिए, लेकिन आप एक चम्मच जो है इस तरीके से बड़ा चमचा मैंने लिया है, तेल डाल लीजिएगा, अजवाइन डालिएगा और आटे को मसल मसल के दोबारा से गूंद लीजिएगा। दो से तीन मिनट में ही आटा बढ़िया गूंद जाएगा और मोइन भी हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से आटा तेल को कर लिया है मिक्स। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक डो लगा करके तैयार करेंगे। तो चलिए फटाफट से जैसे रोटी के लिए आटा लगाते हैं बस उसी अंदाज में आटा लगा लेना है। लेकिन आटा ना थोड़ा मसलते हुए लगाएँगे तो नाश्ता काफ़ी खस्ता बनेगा। तो फटाफट से हम लगा लेते हैं आटा और लीजिए हमने आटा लगा करके तैयार कर लिया है। अजवाइन डालने के कारण ये ना खाने में बहुत टेस्टी लगता है। और फटाफट से अब हम इसे करते हैं कवर, दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। और तब तक के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं छोटे साइज़ के चार से पाँच आलू और आलूओं को हम कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से क्या होता है ना, इसमें लम्स वगैरह नहीं रहते हैं। आप चाहें तो जो आलू मैशर होता है ना, उसकी हेल्प से भी आलू मैश कर सकते हैं। इससे बिल्कुल लम्स फ्री आलू जो है हमारे तैयार हो जाएँगे। और फटाफट से हमने आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। और अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो हरी मिर्च, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप कर दीजिएगा। साथ में ग्रेट किया हुआ अदरक, अदरक और हरी मिर्च का फ्लेवर वाकई में बहुत ही अमेजिंग लगता है। साथ में कटा हुआ हरा धनिया, इससे ग्रीन टच भी आएगा और हरा धनिया का टेस्ट तो मुझे बहुत पसंद होता है। अब यहाँ पे आधा छोटा चम्मच के करीब कुटी हुई लाल मिर्च, बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। साथ में आधा छोटा चम्मच के करीब धनिया पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच के करीब मैं यहाँ पे सब्जी मसाला डाल रही हूँ।
या फिर आप यहाँ पे पास्ता मसाला, किचन किंग मसाला, गरम मसाला कुछ भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी मैंने हाथों से क्रश करके डाली है और अब नमक डालेंगे। थोड़ा सा तिल डाल रही हूँ, तिल से ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। और अब हम इसे एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर। तो ये कॉर्नफ्लोर अगर ना हो तो आप अरारोट डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसे हम आलू की टिक्की खाते हैं ना, तो आलू की टिक्की एक्स्ट्रा क्रिस्पी इसी कॉर्नफ्लोर की वजह से ही होती है। और इसको हम एकदम नए तरीके से बना रहे हैं तो हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है, आगे मैं आपको बताऊंगी। चलिए फटाफट से कॉर्नफ्लोर डाल करके ये हमारा अंदर की स्टफिंग भी बनके बिल्कुल तैयार है। और देखिए सिमट करके ये इकट्ठी भी हो गई है। अब फटाफट से देख लेते हैं आटा। तो यहाँ पे आटा हमारा 10 मिनट के लिए मैंने रेस्ट होने के लिए रख दिया था और आटा हमारा अच्छे से सेट हो गया है। आटा जब अच्छे से सेट हो जाता है तो नाश्ता बहुत अच्छा लगता है। तो जब भी आप नाश्ता बनाइए तो पहले आटे को गूंद करके 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। और अब हम आटे को लेंगे और इस तरीके से छोटी-छोटी लोइयाँ बना करके तैयार करेंगे। तो छोटी-छोटी लोइयों को हम इस तरीके से तोड़ लेंगे और फटाफट से हमने कितनी सारी लोइयाँ तोड़ ली हैं। और अब हम इन लोइयों को लेंगे और इस तरीके से चपटा कर लेंगे, यानी बॉल जैसी बना लेंगे। तो सारी जो है लोइयों को हमें बॉल जैसा बना लेना है, फिर हमारा काम बहुत इजीली हो जाएगा। बार-बार हमें आटा जो है इस तरीके से करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जब भी नाश्ता बनाए इस तरीके से बॉल्स बना करके तैयार कर लीजिए। तो लीजिए हमने बॉल्स तैयार कर ली हैं। अब यहाँ पे हम लेंगे एक कद्दूकस। ये कद्दूकस सभी के घर में ईज़िली मिल जाता है। और ये देखिए गोली हमारी मोइन जो हमने डाला है ना, उसके कारण कितनी चिकनी है। परथन या फिर एक्स्ट्रा का तेल लगाने की भी हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस एक लोई को लेना है, इस तरीके से कद्दूकस के ऊपर रखेंगे और इसमें हल्के हाथों से बेलन चलाएंगे। थोड़ा कद्दूकस आगे पीछे बढ़ेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, इजीली हम इसे बेल करके तैयार कर लेंगे। और कद्दूकस पे बेलने से ये देखिए एक तरफ फ्लैट है और एक तरफ कितनी खूबसूरत सी डिज़ाइन उभर करके आई है। तो अब हम पीछे की तरफ से ये स्टफिंग भरेंगे और स्टफिंग भर करके ये देखिए हमने इस तरीके से स्टफिंग भरी है। तो स्टफिंग में हमने अरारोट डाला है, यानी कि कॉर्नफ्लोर डाला है और ये कच्चा डाला है ना, पकाया तो है नहीं। तो इस तरीके से हमें रोल को बंद नहीं करना, यानी अंदर तक तेल जाए और आलू फ्राई हो अंदर तक। तो जैसे टिक्की फ्राई होती है ना, उसी तरीके से हमें इसे फ्राई करना है। तो इस तरीके से हमें दोनों साइडों से इसका मुंह खुला छोड़ देना है और बिल्कुल भी आलू बाहर नहीं आएगा, मेरी गारंटी है। तो एक तरीका तो हमने इस तरीके से मैंने आपको बताया और दूसरा तरीका भी मैं आपको बताती हूँ। तो इस तरीके से हमें बेलना है और आप देखेंगे कि जब हम बेलेंगे ना तो कॉर्नर साइडों से कट जाएंगे। तो जो भी तरीका आपको इजी लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं।
तो देखिए, कुछ किनारा अपने आप ही हट गया है और कुछ किनारे को मैंने हटा दिया है। तो अब यहाँ पे हम फटाफट से आलू की स्टफिंग लेंगे। जो पहला वाला तरीका है, उसमें हमने आलू की स्टफिंग को रख दिया था और इस वाला जो हमारा तरीका है, दूसरा वाला, इसमें हमें आलू की स्टफिंग को पूरा फैलाना है पूरे इसके ऊपर। तो इस तरीके से स्पून की हेल्प से हम इवनली फैला लेंगे और इसे भी हम रोल कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा पोटैटो रोल बन करके बिल्कुल तैयार है। तो देखिए इस तरीके से ये लेयर्ड वाला बनता है और जो भी तरीका आपको आसान पड़ता हो बनाने में, उस तरीके से आप ये पोटैटो रोल्स बना करके तैयार कर सकते हैं। खाने में बड़े ही खस्ता और क्रिस्पी ये लगते हैं। तो मैंने इस तरीके से बनाया है क्योंकि ये तरीका मुझे ज़्यादा पसंद आया और इस तरीके से ये रोल जो है ना काफ़ी परतों वाले बनते हैं। आपको ये तरीका पसंद हो तो आप इस तरीके से, ये थोड़ा इजी पड़ता है और ये वाला जो तरीका है मुझे ज़्यादा अच्छा लगा तो मैंने इसी अंदाज़ में बना करके तैयार किए हैं। अब यहाँ पे तेल गरम होने के लिए चढ़ा लिया है और तेल हमारा अच्छा गरम हो जाएगा कि हम इस नाश्ते को डालेंगे। तो एक एक करके जितनी आपकी कढ़ाई में स्पेस हो हमें इन्हें डाल देना है। तो फ्रेंड्स, थोड़ी सी जल्दबाजी में तेल मेरा ज़्यादा ही गर्म हो गया था, मैं अंदाज़ा नहीं लगा पाई कि तेल ज़्यादा गर्म है, लेकिन जो हमने सेकंड बैच बनाया ना वो बिल्कुल परफेक्ट था। तो तेल ज़्यादा गर्म हो उससे क्या होता है ना, जल्दी लाल हो जाते हैं, तो वो मतलब एकदम खस्ता नहीं बनते हैं। लेकिन मेरे फिर भी खस्ता बन गए थे। लेकिन आप जब भी इसे डालिएगा ना तो तेल मध्यम गरम डालिएगा तो ये ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे, खस्ता बनेंगे। तो एक बैच मेरा गैस मैंने मीडियम कर दी थी, लेकिन जब तक मैंने रोल भरे भरे तब तक कढ़ाई का टेम्परेचर ज़्यादा गर्म हो गया था। तो थोड़े से ये जल्दी सिक गए हैं, लेकिन कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि हमने इनको मोइन अच्छे से किया था तो ये बहुत ही क्रिस्पी बने हुए थे। तो अलटते पलटते हुए हमने इन्हें सेक करके कर लिया है तैयार। और फ्रेंड्स यकीन मानिए बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हुए। और सबसे बढ़िया बात है ना कि तेल इनके अंदर तक जाता है, क्योंकि हमने इन्हें कवर है ना साइडों से, तो इनके अंदर तक तेल जाएगा, यानी अंदर से आलू की जो स्टफिंग हमने फिल की है ना वो भी अंदर बढ़िया से फ्राई होगी, यानी कुरकुरी और क्रिस्पी होगी। तो फ्रेंड्स ये डबल क्रिस्पी बनते हैं, यानी अंदर से आलू भी क्रिस्पी रहते हैं और ऊपर से तो ये खस्ता है ही। तो चलिए भाई ये सिक करके बिल्कुल हो गए हैं तैयार और आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा फूले फूले बने हैं। तो चलिए अब हम अपना सेकंड बैच भी इसी तरीके से डाल देते हैं। तो अब तेल हमारा बिल्कुल परफेक्ट है, यानी इतना ही गर्म होना चाहिए। और इन्हें फटाफट से हम अलटते पलटते हुए बढ़िया कलर आने तक सेक लेंगे। तो देखिए ये जो धीमे आंच में सिके हैं ना, ये बहुत ही खस्ता बने थे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि तेल जब इस तरीके से हल्का गर्म हो तभी हमें इन्हें अलटते पलटते हुए सेकना है। तो हाई फ्लेम पे एकदम से मत सेकिएगा, वरना ये बिल्कुल भी खस्ता नहीं बनेंगे। तो लीजिए, बातों बातों में हमारे खस्ता क्रिस्पी रोल बन करके बिल्कुल तैयार हैं। अंदर से भी ये बहुत अच्छे से सिके हुए हैं और बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर नहीं आई है, आप देख लीजिए। बिल्कुल जैसा तेल हमारा क्लीन था वैसा ही क्लीन अभी भी है। तो बिल्कुल परेशान मत होइए कि स्टफिंग बाहर आ जाएगी। इस तरीके से बनाइए, बहुत ही बढ़िया सुपर टेस्टी हमारे रोल बन करके हैं बिल्कुल तैयार। तो है ना कितने नए अंदाज का ये नाश्ता। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा क्योंकि आटा तो सभी के घर में अक्सर बच जाता है। और इस तरीके से खूबसूरत सी डिज़ाइन इनके ऊपर आई है, देखने में भी काफ़ी सुंदर हैं। और इनकी आवाज़ आप देखिए कितने खस्ता बने हुए हैं, है ना फ्रेंड्स। तो मैं आपको तोड़ करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर कितनी बढ़िया स्टफिंग और बहुत ही मज़ेदार करारा ये नाश्ता बन करके हो गया है तैयार। तो चलिए भाई, मैं तो चली इसे खाने क्योंकि मुझसे तो नहीं हो रहा है कंट्रोल। गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये लगते हैं और बहुत ही सुपर डिलीशियस लगते हैं। तो मेहमान आए तो इस तरीके से आप बना करके दीजिए, बिल्कुल भी वो पता नहीं लगा पाएंगे कि हमने बचे हुए गुथे आटा से इतना टेस्टी नाश्ता बनाया। फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही डिलीशियस है, ना मानिए तो प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अपनी एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।